सरकार ने बाल विकास परियोजना के तहत सभी गांव में आंगनबाड़ी केंद्र खोला है ताकि एक साल से छह साल तक बच्चे शिक्षा ले सके और उन्हें बराबर पोषाहार मिल सके। परंतु बड़े अफसोस की बात है, उत्तर प्रदेश के सीतापुर जिले के बिसवां ब्लॉक के शेखनपुरवा गांव में आंगनबाड़ी केंद्र न बनने से शर्मावती के बच्चे सहित पचास बच्चों को बगीचे में पढ़ने से काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। आपके यहाँ क्या समस्या है?
बोले हमारे यहाँ कोई आंगनबाड़ी केंद्र नहीं बना है। हमारे बच्चों को बहुत दिक्कत होती है पढ़ने और बच्चे भेजने में भी दिक्कत होती है। कहीं बारिश होने लगी तो इधर भागती हैं उधर भागती हैं लेके बच्चों को, और जाड़े में भी कोहरा पड़ रहा उसमें बैठ के पढ़ाया करती हैं तो बच्चे को भेजने में भी दिक्कत होती है।
तो आपने किसी से कहा कि आंगनबाड़ी बने?
किसी से क्या दीदी, प्रधान लोग सुनवाई ही नहीं करते हैं और कोई सरकार सुनवाई नहीं भी करती है कि जो आंगनबाड़ी केंद्र यहाँ बन जाए। कहीं दरिया है इधर बांटती हैं उधर बांटती हैं, टीके भी इधर उधर लगाए जाते हैं, कहीं इसके वहाँ बैठ के लगाती हैं, कहाँ इसके वहाँ।
आंगनबाड़ी बन जाए तो क्या फायदा होगा आपको?
आंगनबाड़ी बन जाए तो हमारे बच्चों को भी बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि एक एक जगह बैठ के पढ़ेंगे, छाँव में बैठ के पढ़ेंगे, कोई ना बरसात में दिक्कत आती आएगी ना कोई जाड़े में आएगी।
सन दो हज़ार सात से हमने ड्यूटी ज्वाइनिंग की थी। मेरा नाम सुनीता देवी है और कार्यकर्ती का नाम है संगीता देवी।
तो आपके आंगनबाड़ी में कितने बच्चे हैं?
जी पचास।
तो आंगनबाड़ी ना बनने से क्या दिक्कतें हो रही?
जी बहुत सी हो रही हैं।
क्या क्या दिक्कतें होती हैं?
जी बारिश में है, पेड़ के नीचे बैठते हैं, खुले में बैठते हैं, बच्चे बीमार भी पड़ सकते हैं, इसलिए घर वाले मतलब भेजने में बहुत सी दिक्कत करते हैं, लेकिन फिर भी हम ले आते हैं।
तो अगर आपके यहाँ आंगनबाड़ी बन जाए तो क्या फायदा होगा?
जी बहुत फायदा होगा, क्योंकि ना टीकाकरण तो हर महीने पे होता है, वो दूसरे घर पे होता है।
तो आप क्या चाहती हैं?
जी सेंटर बने मेरा।
दो हज़ार सात से आंगनबाड़ी चल रही है, लेकिन वो चल रही है पेड़ के नीचे। ये है कि किसी के दरवाजे यहाँ पे जगह भी चिन्हित नहीं है, कहीं दूसरे के दरवाजे, कहीं किसी के दरवाजे आंगनबाड़ी केंद्र चल रहा है। और यहाँ पे ना आंगनबाड़ी केंद्र भवन बनाया गया है और छोटे बच्चे हैं, अब कम से कम पचास बच्चों का ये आंगनबाड़ी केंद्र चल रहा है हमारे गांव में। और बच्चे के लिए बड़ी समस्या पड़ रही है कि बच्चे हमारे कैसे शिक्षा को ग्रहण करें।
मैंने इस समस्या पर वीडियो बनाई, समुदाय के साथ मीटिंग और स्क्रीनिंग का आयोजन किया गया और इस समस्या समाधान के लिए सी डी पी ओ के पास फोन किए तो उन्होंने कहा है इस समस्या का जल्द ही जांच करवा के उस पर कार्रवाई किया जाएगा।
हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ताकि हमारा स्कूल जल्दी का आंगनबाड़ी केंद्र जल्दी बन सके।
मैं रीना, जिला सीतापुर, उत्तर प्रदेश, IndiaUnheard के लिए।